स्ट्रॉबेरी सबकी फेवरेट होती है और मार्केट में आजकल हर मौसम में अवेलेबल होती है। तो आज बनाने जा रहे हैं स्ट्रॉबेरी की बहुत ही टेस्टी डेजर्ट। चलिए शुरू करते हैं। फ्रेश स्ट्रॉबेरी का एक पैकेट लिया है मैंने, इसमें 250 ग्राम स्ट्रॉबेरी आई है। इसको अच्छे से पहले वॉश कर लेंगे नॉर्मल पानी में। वॉश करने के बाद इनको अच्छे से किसी कपड़े से पूछ लीजिए, इनमें पानी नहीं होना चाहिए। अब इसकी कटिंग के लिए सबसे पहले ये ऊपर वाला पार्ट निकालेंगे। अब इसको देखिए मैं इस तरीके से लंबा लंबा काट रही हूँ, जिससे कि ये डेकोरेशन में भी काम आ जाएगा। सारे स्ट्रॉबेरी मैंने कटिंग कर लिए। हाफ को मैं मिक्सी में ग्राइंड करूँगी और हाफ डेकोरेशन के लिए रखूँगी। इन स्ट्रॉबेरीज़ में अब मैं दो बड़े चम्मच शुगर पाउडर डालकर स्ट्रॉबेरी सॉस रेडी कर लूँगी। इसके बाद मैं ले रही हूँ जार में बिस्किट्स और इनको भी मैं पीस लूँगी। अब एक बाउल में मुझे लेना है आइसक्रीम। तो मैंने पांच आइसक्रीम के पैकेट लिए हैं, वनीला आइसक्रीम है ये फ्लेवर में। आपको अगर ब्रिक मिल जाए तो आप वो ले सकते हैं। अब जो स्ट्रॉबेरी सॉस हमने रेडी की थी वो इस आइसक्रीम में मैं मिक्स कर रही हूँ, तो इसके अंदर स्ट्रॉबेरी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर और कलर आ जाएगा। अब इसको अच्छे से मिलाना है, देखिए चम्मच से ये रेडी हो गई। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी आप साइड रख दीजिए। अब एक बॉक्स लेना है या कोई आपके पास कांच का बाउल हो, उसके अंदर बिस्किट जो हमने पीसे थे उसको सेट कर देना है। इस तरीके से चम्मच की मदद से आप इसको सेट कीजिए और इसको पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रखना है। पाँच मिनट बाद मैंने इसको फ्रिज से निकाला है और इसमें मैं ये कटे हुए स्ट्रॉबेरीज़ की लेयर लगा रही हूँ। आप इसमें डबल लेयर भी लगा सकते हैं। अच्छे से मैंने इसके ऊपर लेयर पूरी से लगा दी है, देखिए। इसके बाद जो स्ट्रॉबेरी की सॉस डाल के हमने पेस्ट रेडी किया था आइसक्रीम का, इसको इस पर अच्छे से फैला देना है। अब इसे हल्का सा टैप कर लीजिए। यहाँ पर अब मैं इसको डेकोरेट कर रही हूँ स्ट्रॉबेरी से। अभी क्या कर रही हूँ मैं, सिर्फ साइडों में स्ट्रॉबेरी लगा रही हूँ, आपको बीच में अभी स्ट्रॉबेरी नहीं रखनी। अब इसको फ्रिज में रख दिया मैंने चार घंटे के लिए, अच्छे से सेट हो गया है। ऊपर से अब हम इसके ऊपर स्ट्रॉबेरी डेकोरेट करेंगे। देखिए पहले कटे हुए पीसेस और अब एक मेरे पास स्ट्रॉबेरी बची है वो मैंने बीच में रख दी। देखिए कितनी ब्यूटीफुल लग रहा है ये डेजर्ट और ये इतना यमी है। आप पार्टी हो, किसी को लंच पे इनवाइट कर रहे हैं, आप डेजर्ट में इसको बनाइए तो बहुत ही टेस्टी लगता है। अब यहाँ पे मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ। देखिए चाकू की हेल्प से मैंने इसको कट किया है और अब इस पीस को हम बाहर निकालते हैं। आप इस तरीके से इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर देखने में और बहुत ही यमी खाने में। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आने वाला है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये स्ट्रॉबेरी का डेजर्ट कैसा लगा। Thank you.